चने के बाद बात करें यहाँ से अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल का दिसंबर वायदा देख रहे हैं पच्चीस सौ तेरह पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। आधे फीसदी की तेजी बिनौला खल के दिसंबर वायदे में बनती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि बिनौला खल में बिनौला खल की कीमतें हमने नीचे में तेईस सौ तक जाते हुए देखी थी और फिर वहाँ से खरीदारी बनी थी, तेईस सौ के नीचे नहीं गई थी बिनौला खल की कीमतें, बाईस सौ का लेवल दिख-, नहीं दिखाया था, तेईस सौ पर गई थी और फिर वहाँ से एकदम से खरीदारी देखने को मिली। हालांकि बिनौला खल की जो कीमतें हैं वो बत्तीस सौ के लेवल से टूटती हुई नजर आई है। लगभग नौ सौ पॉइंट की गिरावट हमने बिनौला खल में आती हुई देखी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बैठती है। आपको बता दें कि कॉटन में जो फंडामेंटल्स बनते हुए नज़र आए थे गिरावट वाले, उसके चलते बिनौला खल की कीमतों में एक गिरावट देखने को मिली थी। और दूसरा सोया मील इंपोर्ट होने का असर भी, सोया मील का इंपोर्ट होने का असर भी बिनौला खल की कीमतों पर पड़ता हुआ नजर आया था, जिसकी वजह से बिनौला खल में हमने गिर-, एकदम से गिरावट आती हुई देखी। और दूसरा अभी बिनौला खल में हमने देखा है कि चौबीस सौ के बाद से बिनौला खल की कीमतों ने पच्चीस सौ का लेवल पकड़ लिया है। पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से बिनौला खल की जो कीमतें हैं वो पच्चीस सौ के ऊपर कारोबार करती हुई नजर आ रही हैं। और अब जानकार यहाँ से बता रहे हैं कि बिनौला खल में अभी हाल फिलहाल में हफ्ता डेढ़ हफ्ता के अंदर सौ से डेढ़ सौ पॉइंट की तेजी अभी और बनती हुई नज़र आ सकती है। तो बिनौला खल में अभी एक छुटमुट खरीदारी बनती हुई नज़र आ सकती है।